तो आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं एंकर के गीजर को आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह के बॉक्स में फैक होके आता है यहाँ बॉक्स पे इसका इमेज दिया गया है ये एक 15 लीटर का गीजर है और इसका मॉडल नंबर है एंकर के लिश्टो इस गीजर पे हमें अच्छी खासी वारेंटी भी मिल जाती है जैसे कि इसमें हमें 3 येर्स की फूल वारेंटी मिलती है इसके हीटिंग इलिमेंट पे हमें 4 येर्स की वारेंटी मिलती है और इसके टैंक पे हमें 7 येर्स की वारेंटी मिलती है इस घीजर में हमें फ्री इंस्टॉलेशन और 1.5 फिट के फ्री इनलेट और आउटलेट पाइप्स भी मिल जाते हैं ये एक 5 स्टार डेटेट घीजर है और यहां इसके कुछ फीचर्स को सोग किया गया है जैसे कि इसका टैंक ग्लास लाइन है जिससे टैंक की लाइफ बढ़ जाती है इसमें मैकनेसियम अनोट का यूज किया गया है जो कि टैंक और हीटिंग एलिमेंट के लाइफ को बढ़ाएगा इसके heating element पे भी class line coating की गई है जिससे इसका heating element को रोजन से बचेगा और इसमें हमें poly-rethine foam का insulation भी मिलता है जिससे इसके अंदर का पानी देट तक गरम रहेगा और energy के भी savings होगी यहां box पे इसका MRP 15,795 दिया गया है और online यह app को 10,000 के आसपास में मिल जाएगा आप देख सकते हैं हमने इस geezer को install कर लिया है और यह कुछी इस्तिरा का दिखता है इस पे काफी अच्छा design दिया गया है नीचे के list लिखा गया है और उपर anchor की branding दी गई है यहां side में हमें एक thermostat knob मिल जाता है जिससे आप इसके temperature को adjust कर सकते हैं घीजर की नीचे हमें inlet और outlet connection का point दिया गया है इसके सद फ्री मिले हुए pipes को भी हमने इसमें लगा दिया है इस geezer में हमें 16 amp का power plug मिल जाता है और इसके wire की quality भी काफी अच्छी है side से यह geezer कुछ ऐसा दिखता है और यह सिर्फ 15 liters का है तो ज्यादा space भी नहीं लेता है इसका power consumption 2000 watts है तो यह पानी को जल्दी गरम कर देगा अभी हमने इसे on कर दिया है और यहाँ इसका यह indicator glow कर रहा है यहाँ हमें green और red colors के indicators मिल जाता है green color का indicator power on को so करता है और red indicator heating on को so करता है पानी गरम होने के बाद red indicator अपने आप off हो जाता है इस घीजर में हमें over heating protection, dry running protection, high pressure protection जैसे सारे safety features मिल जाते हैं overall यह एक अच्छा घीजर है और आप इसे ले सकते हैं इसका bank link नीचे description में दिया गया है और आप इसे वहाँ से भी ले सकते हैं तो आज की इस वीडियो में बस इतना है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो आप मिलते हैं अगले वीडियो में बाई अगर आपको जरूर सब्सक्राइब करें अगर आपको जरूर सब्सक्राइब करें